हलो एबरिबन आप सभी का स्वागत है इस चैनल में आज के इस लेक्चर में आप देखेंगे बिपीसी टी आरी 3.0 पीजीटी मैट्स के लिए प्रैक्टिस प्रोब्लम देखें कुश्चन कर आए कि इफ लाइन मेक्स एंगिल्स 90 डिग्री 60 डिग्री और 30 डिग्री विद प इस टाइप का सवाल टी आरी 2.0 में भी पुछा गया है टी आरी 1.0 में भी पुछा गया है तो डाइरेक्शन को साइन से रिलेटेर सवाल बहुत ही इंपोर्टेंट है जरा समझिएगा तो समझना क्या है इसमें कि अगर कोई लाइन 3D स्पेस में यदि एक्स एक्सिस के सा साथ हैंगिल बनाता है अलफा बाई एक्सिस के साथ हैंगिल बनाता है बीटा और जेड एक्सिस के साथ हैंगिल बनाता है गामा तो अलफा बीटा गामा को करते हैं डिरेक्शन एंगिल और डिरेक्शन को साइन होता है कौस अलफा कौस बीटा कौस गामा जिसको एल एम और n से लिखते हैं और इनके लिए फॉर्मूला होता है l स्कॉाइर पलस m स्कॉाइर पलस n स्कॉाइर बराबर 1 इतना बार यह सब फॉर्मूला हम आपको बता चुके हैं विडियो के माद्यम से कि सब याद हो गया होगा यहाँ पर सिंपल हमको बताना है direction cosine तो direction cosine हो जाएगा आपको cos alpha, cos beta और cos gamma बहुत आसान सवाल है alpha के जगा पर देखिया angle तो alpha जो angle होता है वो x axis के साथ तो x axis के साथ कितना है 90 degree चुकि respectively लिखा हुआ एक करम सह तो जो पहले है वो x बाद में by और सबसे बाद में z तो alpha होगा 90 degree तो cos 90 क्या हो जाएगा 0 बीटा हो गया 60 degree तो cos beta कितना हो जाएगा cos 60 cos 60 का मतलब कितना cos 60 का मतलब sin 30 यानि 1 by 2 और gamma है आपका 30 degree तो cos 30 मतलब root 3 by 2 तो answer हो जाएगा आपका 0, 1 by 2 और root 3 by 2 यह आपका direction cosine हो गया 0, 1 by 2, root 3 by 2 option हो गया वीडियो को लाइक जरूर कीजिए चैनल को subscribe कीजिए और अपने दोस्तों में से share भी कीजिए अगले question की और बढ़ते हैं अगला question देखिए यह BPSC TRE 2.0 PGT में पूछा जा चुका है सवाल cos minus 1710 degree का value निकालना है तो cos minus 1710 degree कैसे होगा तो सबसे पहले तो आप यहाँ पर formula लगा दीजिए कि cos minus theta is equals to होता है cos theta cos और sec positive में होता है minus theta के साथ बाकी सभी negative में हो जाएगा तो cos minus 1710 degree जो है वो actually में है cos 1710 degree अब 1710 degree को निकालने के लिए क्या करेंगा आप इसको 360 से divide कीजिए 1710 degree को कितना बार में लग जाएगा तो rotation बता देगा जो divide कीजिएगा तो कितना बार में लगेगा ये 4 times में लगेगा तो 360 into 4 कितना होगा 0, 6, 4, 24 का 4 बाकी 2 3, 4, 12, 2, 14 minus किजिएगा 0 11 में से 4 गया 7 बाकी बच गया ये 6 में से 4 गया 2 270 यानि 1710 degree का मतलब क्या हुआ एक चक्कर लगाएगा तो 360 दो चकर लगाएगा तो 720 तीन चकर लगाएगा 1080 चार चकर लगाएगा 1440 और उसके बाद फिर जाके कहां रूख जाएगा 270 पर तेगा 0, 90, 180, 270 यहां पर आके टिक जाएगा यानि आप इसको लिख सकते हैं जो आपके पास था कॉस 1710 डिगरी इसको आप लिख सकते हैं कॉस 4 इन्टू 2 पाई यानि 360 अब पलस 270 अब यहां एक फॉर्मूला धियान दिजेगा फॉर्मूला होता है कि अगर n इन्टू 2 पाई पलस थीटा के रूप में हो तो ट्रिगनोमेट्रिक फंक्शन में न तो साइन चेंज होता है और नहीं कनभर्जन होता है इसका मतलब यह हुआ कि साइन इन्टू 2 पाई पलस थीटा बराबर साइन थीटा कॉस इन्टू 2 पाई पलस थीटा बराबर कॉस थीटा टैन इन्टू 2 पाई पलस थीटा बराबर टैन थीटा cos n into 2pi plus theta बराबर cos theta similarly, sec और cosec में भी तो यहां भी वही हो जाएगा cos n into 2pi plus theta यानि cos theta अब cos 270 मतलब क्या होगी है? यह 90 का odd multiple होगी यानि cos of 3pi by 2 और आप जानते हैं कि जब-जब 90 degree का odd multiple मिलता है तो cos theta का वहलू 0 होता है cos theta 0 कब होगा? sin theta 0 कब होगा? इसको ध्यान में रखना चाहिए इस सवाल बताने के बाद हम इसका एक concept आपको दे देते हैं तो pi by 2 के odd multiple पर cos 0 होगा इसलिए इसका भैलू क्या हो जाएगा? 0 तो answer होगया इसका 0 0 वाला concept देखिए याद रखिएगा कि sin theta अगर 0 है sin theta अगर 0 है तो तब कब मिले गई? जब theta बराबर होगा n pi यानि pi के integral multiple पर sin theta 0 होगा cos theta बराबर 0 इसका मतलब theta जो है वो odd multiple of pi by 2 है और अगर 10 theta 0 है तो theta बराबर होगा n pi इसी प्रकार से cos theta अगर 0 है तो theta बराबर होगा odd multiple of pi by 2 odd multiple of pi by 2 तो आप बताईएगा कि sin theta 0 कब होगा? और cos theta 0 कब होगा? जल्दी से बताईए तो आपको answer मिल जाएगा कि sin theta और cos theta कभी 0 होता ही नहीं है यहाँ होगा no solution यहाँ नहीं होगा no solution यहाँ इसी और cos theta का जो मान है वो minus 1 से 1 के बीच में नहीं होता है इसको एक बार ज़रा ध्यान दे देजिएगा इसका screenshot ले लिजे दो चार बार इसको देखिएगा याद हो जाएगा अगले question की ओर चलते है अगला question देखिए काफी आसान है यह है sin of cos inverse 3 by 5 is equals to क्या तो आप जानते हैं कि cos inverse x is equals to होता है sin inverse under root 1 minus x square cos inverse x is equals to यहाँ फिर से हम लिग देते हैं की cos inverse x is equals to होगा sin inverse under root 1 minus x square अब आप इसको cos inverse 3 by 5 था तो cos inverse 3 by 5 को sin inverse में लिख दिजी तो cos inverse 3 by 5 बराबर क्या होगा sin inverse अब यहाँ calculate नहीं करते हैं मने मन कीजे under root 1 minus 3 by 5 का square यानि under root 1 minus 9 by 25 तो 25 में से नो जाएगा कितना 16 बटा 25 16 बटा 25 का square root कितना होगा 4 बटा 5 यानि cos inverse 3 by 5 जो है वो actually में sin inverse 4 by 5 के बराबर है अब आप सवाल देखिए सवाल आपके पास क्या था सवाल था sin of cos inverse 3 by 5 यानि आप इसको लिख सकते हैं sin of cos inverse 3 by 5 के जगा पर अभी हमने आपको बताया कि sin inverse 4 बटा 5 होगा अब यहाँ formula लगा दीजिए कि sin sin inverse theta बराबर theta यानि theta के जगा पर कितना 4 बटा 5 तो answer क्या हो जाएगा 4 बटा 5 यही आपका बी दीख रहा है तो answer होगिया 4 बटा 5 काफी आसान सवाल है लेकिन इस type के सवाल पूछे जाते पुछे जाने की संभावना है next question देखिए matrix से है question कराए let a is equals to यह 3 by 3 matrix है मतलब यह square matrix है तो आप जानते हैं कि किसी square matrix का determinant possible है यानि इस matrix का determinant संभाव है तो सवाल कराए कि अगर यह कोई matrix है 3 by 3 जिसके elements में 1 sin theta 1 minus sin theta 1 sin theta minus 1 minus sin theta 1 है जिसमें theta 0 से 2 pi के बीच में है तो option कर रहा है दे रहा है कि a का जो determinant है वो क्या होगा यानि actually मैं आपको निकालना है a के determinant का range तो सबसे पहले तो हम determinant of a निकाल लेते हैं तो a का जो determinant है वो यही determinant हो जाएगा square matrix है तो क्या हो जाएगा पहले ρो में 1 हलाकि लिखना नहीं चाहिए समय बरवाद होगा लेकिन concentration बनेगा तो आप भी इसको concentrate किजिए इस पर r1 का element हो गया 1 sin theta 1 r2 का element क्या होगा minus sin theta फिर 1 अब फिर sin theta r3 का element minus 1 minus sin theta r1 किसी determinant को solve करते हैं तो हम लोग यह परियास करते हैं कि इसके properties को use करें और ज्यादा से ज्यादा 0 किसी particular row या column में लाएं अगर इसमें concept में कहीं कोई कमी है तो आप playlist में जाकर देखिएगा determinant का एक playlist बना हुआ है उसकी किसी भी lecture को देखिएगा खास करके पहला lecture को देखिएगा उसमें पूरा concept आपको मिल जाएगा पूरा revision हो जाएगा और अच्छा खासा बक्त कट जाएगा छोटा छोटा वीडियो है 10-15 बिनेट का वीडियो है बर याराम से सब concept समझ में आ जाएगा determinant के playlist में जाएगा बहुत सारा सवाल भी वहाँ बना हुआ है तेखिए अब इस determinant को solve करने के लिए क्या करते हैं कि जो R1 है R1 में हम R2 को जोड़ देते हैं तो देखिए नए R3 को जोड़ देते हैं तो 1 और माइनस 1 0 होगा sin theta और माइनस sin theta 0 होगा यानि दूग एलिमेंट 0 हो जाएगा क्या कर दिये R1 में R1 और R2 को एड कर दिया तो हमारा जो determinant है वो क्या बन जाएगा determinant बन जाएगा हमारा 1 और माइनस 1 0 sin theta और माइनस sin theta 0 1 और 1 यानि 2 R2 में कोई छेरचाड नहीं करेंगे जैसे है वैसे ही रहने देंगे यानि माइनस sin theta 1 और sin theta R3 को भी IGTs रहने देंगे माइनस 1 माइनस sin theta और फिर 1 अब आप यहां से expand कर दिजे तो यह आपका determinant का value मिल जाएगा तो जब यहां से expand करेंगे तो यह खतम होगा और यह खतम हो जाएगा यहीं पर direct हम लिख देते हैं यानि यह का determinant है वो क्या हो जाएगा 2 in 2 यह खतम और यह खतम तो माइनस sin theta गुना माइनस sin theta यानि sin square theta अब बीच में माइनस अब फिर माइनस 1 गुना 1 यानि माइनस 1 यानि 1 पलस में हो जाएगा यानि इस determinant का value हो गया 2 in 2 1 पलस sin square theta और अब यह सवाल हो गया trigonometry का कि इसका range कैसे निकालेंगे तो आप जानते हैं कि sin theta का जो value है वो माइनस 1 से पलस 1 के बीच में होता है अगर हम sin square theta कर दें तब यह non negative function हो गया तो इसका माण अब 0 से 1 के बीच में हो जाएगा sin square theta का माण लेकिन हमको sin square theta पलस 1 चाहिए तो हम सब में 1 ऐड़ कर देते हैं तो sin square theta पलस 1 यह हो जाएगा 1 और 1 2 और इधर हो जाएगा 0 पलस 1 यहनि 1 अब आप इसमें 2 से multiply कर देजे तो यह हो जाएगा twice of sin square theta पलस 1 यह हो जाएगा यह हो जाएगा 1 2 2 और यह जो value था यही ना आपका determinant of A है यानि A का जो determinant है वो 4 से कम है और 2 से जादा है ध्यान देने वाली बात है कि 2 और 4 सामिल भी है यानि A का जो determinant है वो 2 से 4 के बीच में है 2 और 4 सामिल भी है तो close interval हो जाएगा यानि option आपका क्या मिलेगा determinant of A जो है वो 2 से 4 के बीच और close interval लगता है कि यह option D होगा देखिए determinant of A belongs to 2 to 4 उमीद है कि आप यह सवाल अच्छे से सीख गए होंगे एक बार इसको और आपको बनाना चाहिए अगले question की और चलते हैं next question देखिए अगला सवाल है fx is equals to xq minus 1 बटा xq तो सवाल करा f of x plus f of 1 बटा x क्या होगा इस टाइप का सवाल अभी तक 1.0 और 2.0 में नहीं पूछा गया है लेकिन function का यह सवाल common है question है ncrt से related है तो इस टाइप के सवाल को एक बार आपको practice कर लेना चाहिए देखिए क्या दिया हुआ है f of x is equals to दिया हुआ है xq minus 1 upon xq तो हम आप पहले निकाल लेते हैं f of 1 by x तो f of 1 by x का मतलब क्या हुआ f of 1 by x का मतलब हो गया कि function में जहां जहां x है function में जहां जहां x है उसके जगा पर 1 by x तो x के जगा पर रख देंगे 1 by x तो यह हो जाएगा 1 by x का cube minus 1 by x के जगा पर 1 by x यानि 1 by x का whole cube और इसको फर्दर एक्स्पैंड कर लेते हैं तो यह हो गया 1 बटा x cube minus 1 upon 1 upon x cube और इसको फर्दर एक्स्पैंड किजिए तो यह क्या मिल जाएगा आपको यह हो जाएगा 1 upon x cube minus यह उपर चला जाएगा 1 upon 1 upon x cube यानि 1 into x cube by 1 यानि x cube अब इस दोनों को आपको आइड कर देना है fx और f1 by x तो x cube और x cube कटेगा 1 by x cube और 1 by x cube कटेगा यानि आपको जो find करना था f of x जोड f of 1 बटा x इसका value आपको क्या मिल गया मिल गया कुछ नहीं बचा तो answer हो गया 0 option हो गया c तो हम उमीद करते हैं कि आज जो बताया गया सवाल आप अच्छे से समझ गए होंगे वीडियो को like कीजिए channel को subscribe कीजिए और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों में इसे share कीजिए हम इसी प्रकार से 4-5-10 सवाल का practice आपके सामने लाते रहेंगे ताकि revision होता रहे बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का फिर से एक बार मैं आपसे आगरा करना चाहूंगा कि वीडियो को जरूर like कीजिए चैनल को जरूर subscribe कीजिए अभी भी analysis हम देख रहे थे तो वीडियो में जो भीव जा रहा है इसमें लगभग 82% भीव ऐसे जा रहा है जो चैनल को subscribe नहीं की है अनलब देखते हैं लेकिन subscribe नहीं की है खैर कोई बात नहीं लेकिन आगरा हम आपसे जरूर करना चाहेंगे कि वीडियो को like जरूर कीजिए comment भी कीजिए आपका comment दुसरों के लिए फायदे मंद रहेगा या आपके जो junior होंगे उनके लिए फायदे मंद होगा कि वो analysis चैनल का पढ़ाय का बहुत बहुत धन्यवाद सुबरात्री